तीसरा अध्याय प्रारंब तू चेतन स्वरोब आत्मा सत्य काम है सत्य संकल्प है सत्य काम और सत्य संकल्प उसे कहते हैं जो जिस कामना के लिए संकल्प उठाए उसका वह संकल्प सत्य हो जाए अब तू जान ले कि संकल्प और कामना चेतन में ही उठती हैं जड़ वस्तु में नहीं अब जबके तू इस जड़ शरीर को त्याग देगा तेरे बिना ये है पांच भूतों का बना हुआ शरीर कारण रूप पांचों भूतों से मिल जाएगा अर्थार्थ आकाश में आकाश वायू में वायू अगनी में अगनी जल में जल और माटी में माटी परन्तु तू तो ग्यान स्वरूप प्रकाश स्वरूप अजर अमर सचित आनन्द स्वरूप है इसलिए तू तो चेतन आत्मा में ही मिल जाएगा क्योंकि तू चेतन का अंश है जड़ का नहीं जैसे राजा अपने स्थान पर पहुँचकर अपने महल में ही जाता है और गड़वाला गड़वालों में गोड़ा गुड़ शाला में और लगाम खूटी पर लटकाया जाता है और रत को रत के घर में खड़ा किया जाता है कहने का ताथ पर यह है कि जो बस्तू यहां से आती है कार्य पूरा होने पर वहीं पुनुच जाई जाती है और कहीं दूसरी जंगे नहीं लेट जाई जाती इस लिए मैं तुझे बार-बार कह रहा हूं कि तुम अब इस संसार रूप संग्राम में अपने काम प्रोद आदिशक्त्रू को जीच चुका है अब यहां तेरा कोई काम बागी नहीं रहा यह प्यारी अब तो तु इस रत रूपी शरीर को और दसों भोडों के सरी लगाम रूपी मन को और गड़वाला रूपी बुद्धी को त्याव कर अपने आनंद भवन में जाकर निश्चिंत हुआ विश्राम कर हां अगर तेरे काम प्रोद आदिशक्त्रू में से कोई एक भी जीवित रहा रूपी में रथादी गोडो वे सार्थी समेथ फिर आना पड़ेगा क्योंकि सर्व दुष्मनों को जीते बिना तु अपना निश्क टक अखांडा नंद प्राज्य पदप्राप्त नहीं कर सकेगा ये मेरी आत्मा तेरी स्वतंत्रता वैस्तवराज्य को छीन कर तुझे ड उनकी फोज कितनी है उनके पास कैसे हतियार है वह किसकी संतान है और वह किसकी मदद लेने से किन हतियारों से जीज जाएंगे उनके मानने के लिए उप्योगे युद भूमी कहां है हे भाई इन सब बातों को और उनके सुक्ष्टम त्वत्वों को जान लेने से ही तुम सर्वध्यत्या और शत्रों पर विजय पास अकोगे तुम्हारे शत्रू कोरव है जो संख्या में सैकड़ों है और वह शत्रू दृत्राश्टी जो शरीर उपिराश्ट को धारण करने अंधा अग्यानी जीव है उसके पुट्र है उनकी माता गांधारी अर्थार्थ इंद्रियों के विश्यों को धारण करने वाली और आत्म ज्यान की तरफ से आंखों पर पट्टी बानकर अंधी रहने वाली बुद्धी है और उसके सो पुट्रों में सबसे बड़ा दुर् दन उसे कहते हैं जो तन मन वचन से सदा पाप कर्म करता है और पाप कर्मों के करने से दुख ही भोगता है उनके रहने के लिए दिली अर्थार्थ दिल अंतह करण है उनकी फोज दस इंद्रिया और एक मन यह ग्यारा अक्षोनी है और वह सब शब्स परश रूप रसगंद इन पांच विश्यों रूपी विश्यों को खाकर उनमत और मतादंध हो जाती हैं उनके पास हिंसा असत्य वचन बेरिमानी नास्तिक्ता अपवित्रता मत्सरता छल कपट पाखंट आदी अनेक हतियार हैं उनको मानने के लिए पुर्षेत्र अर्थार्थ मनुष्य योनी के काया ही कर्म शेत्र उप्योगी है और योनिया नहीं है वह महा भारत रत धर्म युद्श्री गीता जी की सहायता से और असंग रूप शास्त्र से जीता जाता है इसलिए बस इतना ही मिश्य बहुत है कि मैं ही ब्रह्म हूं यह संसार रूप सिनेमा का खेल मैंने ही अपने आ पैसा हजम बोल अपने आप की जै । दर्शक गण इसी संसार का है क्योंकि यह संसार दूई की दुनिया है इसलिए इसमें पाप और पुन्य, स्वर्ग और नर्ग, सुक और दुख, जन्मा और मर्ना, फानी, लाब दो दो रास्ते हैं पर मेरे आनंद धाम में तो केवल एक मैं ही सचित आनंद हूँ, यहां के कानून मेरे धाम में नहीं चलते, बल्कि मेरे धाम के कानूनों को जानने और मानने वालों पर यहां की सरकार का कुछ भी जोर नहीं चलता मैंने जो खेल तुमको दिखाया उसका तुम सबने देखा होगा कि मैंने एक छोटे से जोले के अंदर से अपने जादू की माया से कितने ही कबूतर, नेवले, चुंधे, साथ और भी अनेक प्रकार के जीव जन्तु बना कर निकाले उन्होंने तुमको अनेक खेल दिखाई, फिर मैंने उसी माया के जोले से कई प्रकार के फल और बे मौसमी फूर निकाले, फिर मैंने अपनी माया से तुम्हारे सब के सामने आम का बीज दर्ती में बोगर पांच मिंट में ही उसके फल तुमको खिला दिये और फिर मैंने हाथ में थोड़ी सी माटी लेकर गुचुडू मंत्रे से हजारो चांदे के रुपे बना कर तुमको दिखाई, फिर मैंने एक लड़के का सिर तलवार से काट कर धर से अलग कर दिया, तो बतलाओ, क्या तुम्हारी सरकार में मुझको इन अच्छे या बुरे कर्मों की कुछ सजा या जज़ा दी है, या मेरे खिलाफ कोई मुकदमा चला सकती है, कभी नहीं, इसी प्रकार जब एक छोटी सी माया के जानने वाले जादूगर को भी इस संसार की सरकार दंड नहीं दे सकती, फिर मैं तो अनंत शक्तियों का मालिक हूँ, माया का पती अपनी माया से शन शन में अनेक प्रकार के अनंत ब्रमान रच कर करीडा कर रहा हूँ, अब तुम ही समझ लो कि इस संसार में द्रिश्टा, दर्शन, द्रिश्य होकर भी मैं एक ही हूँ, तो फिर मुझ को पाप और उन्य, एवन मुंसे होने वाले, नर्क और स्वर्ग देन यमराज और धर्मराज आदी कैसे बंदन हो सकते हैं, यह सब लोग और परलोग और इनके भोग सुखिया दुख सत्य नहीं, यह सब तो मेरी माया के विलास मात्र हैं, इसी कारण से मैं अपने आपको ही नमश्कार करता हूँ, क्योंकि मैं बड़ा अजीव जादु गरू तेरी माया नटनी अजब गजब के खेल दिखाने में इतना कमाल करती है कि और तो और खुद मुझ को भी अपने फंदे में फसाकर नाच नचा देती हैं, ओहो देखो कितने अश्चरिय की बात है कि मैं निराकार अलग निरंजन आनंद स्वरूप होकर भी इस मोह माया के ज अचंबे की बात हूँ कि मैं सर्वग्य सर्व शक्तिमान और सर्व व्यापक सर्वनाम स्वरूप होकर भी इस माया ठगनी के जाल में आकर काम प्रोद मद लोग मोहो एहकार आदी की कैद में रहकर इस देहे रूपी नर्क के कुंड में जलता रहा हूँ यह मैंने कितना भ्यंकर स्वपन देखा कि न कहीं गया और न कहीं से आया केवल अपनी ही अज्यानता से अपने स्वरूप को भूल कर अपने ही अंदर से संकर्प विकर्पों का जाल फैला कर उसमें आप ही फस गया जैसे मकडी अपने ही अंदर से तार निकाल कर जाल फैलाती है फिर आप ही उसमें फस कर सुख तुख पाया करती है तुलसिदास जी का कहना सत्य है पर मैंने तो उसका अर्थ समझाई भी नहीं था निज माया बस भयोग वसाई बंदियो कीर मरकट की नियाई अर्थार यह जीव जो सदा सरवदा इश्वर का ही अंशय अपने अग्यान से ही अपनी माया के बस में हो गया है जैसे कीर, तोता और मरकट, बंदर अग्यान से बंदन में बन जाते हैं और फंदी से पकड़े जाते हैं जैसे तोते को पकड़ने वाला फंदी जंगल में जाकर एक हाथ के लंबे दो डंडे धर्थी में एक एक हाथ के फासले पर गाड़ देता है फिर उनके उपर के भाग में एक बास की नलकी उस एक तार पर पिरो कर बांग देता है और उसके नीचे चन्य की दाल कटोरी में डाल कर रख देता है तोते का स्वभाव है कि वह नीचे नहीं बैठता पर जब तोता दाल खाने के लिए आएगा तो उसी नलकी पर जो तार पिरोई हुई है बैठेगा तोते के बैठते ही वह नलकी उपर से नीचे घूम जाएगी नलकी जो तोते ने अपने पंजो से पकड़ी हुई है उसके साथ ही तोता भी घूम कर उल्टा हो जाएगा और टैंटें करने लगेगा क्योंकि तोते को इस नाग्यान नहीं होता कि वह नलकी को छोड़ कर उड़ जाए वह जान लेता है कि इस नलकी ने तेरे को पकड़ लिया है बस इसी अग्यान से तोता बंदन में आ जाता है तीसरा अध्याय समाप्त ओम तत्सत